और 1478 में ECV में यूरोपीय भारत आये थे जिक ए तो लेकिन अगर आप लोगों से कहा जाए कि देखें बावर जो है यूरोपीयों से बाद में आया था深 enquार्च लेकिन सासन जो है यूरोपियों ने बाद में किया है क्योंकि जो यूरोप के लोग थे जो यूरोप की पाच कंपनिया भारत के अंदर आई थी उन वो कंपनिया पहले व्यापारिक मकसद से आई थी और वो व्यापार में लगी रही इन लोगों का व्यापार सापार से कोई मतलब न अकवर का बेटा था जहांगीर जहांगीर का बेटा था कौन सा जहां सहा जहां और सा जहां का बेटा कौन था ओर अरंग जेव चिकने सा जहां का बेटा ओर अरंग जेव और अरंग जेव तो यह चैसा सकते च्छिकने कितने सा सकते यह यह आप लोगों की चैसा सकते जो यह है आप लोगों के यहां से स्टार्ट हुए हम इनके बारे में डिस्क्राइब करके कप पढ़ेंगे मुगलकाल जो पढ़ाया जाता है वो मध्यकाल भारत में और ओरंगजेव की बारे में उससे पहले यूरोपय कंपनी आगई नियुक्त यो तुन यहां पर शासन कर रहे थे और सल्तनतकाल जो मुगलकाल से पहले थे सलतनतकाल और काल और मुगल काल दोनों को हम मेडिवल हिस्ट्री में पढ़ते हैं अब उसी समय जो है यह यह यूरोपिय कंपनियों ने अपना व्यापार जो है बढ़ाना सुरू किया देश के अंदर बाबर आया इसने आते ही यह आकरांता थे जिकने इन लोगों ने आते ही यहां पर है लोग थे इन लोगों ने तो अच्छा खासा शासन किया भारत के ऊपर लेकिन यह ताकतवर बाश्या थे क्या थे यह बुगल बाश्या ताकतवर थे ठीक है मेहनती थे इनके बाद के जो बासा आए बारे बाश्या वह आज हम पढ़ेंगे तो इनके बाद के जो बारे ब करते थे आयाशी करना था तो उन चीजों का फायदा उठाते हुए इधर यूरोप ने जो है कभजा करना सुरू कर दिया यूरोप ने भारत के उपर सासन जो है फिर किसने कभजा लिया यूरोप ने कभजा लिया तो दीरे दीरे इनका खातमा कर दिया उसके बाद जब की पहले ही यूरोप भारत में आ चुका सब बावर से पहले ठीक है यूरोप जो है कहा यूरोप जो है वह बावर से पहले ही भारत में आ चुका था लेकिन जो है आप लोग समझे कि यह जो है जब ये आप लोगों का लास्ट हुआ सबसे लास्ट बहादूर साह जफर 1857 तक बहादूर साह आला कि यहां तक तो इनका वर्चस खतम हो चुगा था लेकिन पूरे तरीके से तो खतम 1857 में हो गया था उसके बाद पूरा पूरा कभजा तो समझेए 1500 से 1857 लगबग 300 साल तक इनों ने जो है इनी को काम यही करते रहे हाला कि पहले इनों ने पूरा किया फिर दीरे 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 यह कमजोर पढ़ते चले गए फिर दीरे दीरे यह भी शाशन करते रहे यह फिर यह 1857 में जाकर व्र 강्राप्राप्त बसक्तिähän नोज। चल्यागद नियम्रोप्ज का graveyard शुक्ते सफीत मैं? मुत्य। कि जीर निस सबक्राइक क्यों धाया है ? निढसे ख़्यों मेर Sutton। ते गूंत हं पूर समस्ती निदो और लोगोलững पता हैं penso वैं विद्ल मौर्च 3 March 1707 में हुई ओरंग जेव की मिरत्यो ओरंग जेव की मिरत्यो ठीक है अब हम पता है पढ़ क्या रहे है पहले ये देखो चेप्टर का नाम तो हमने जो है अब तक आप लोगों ने पढ़ा क्या आप लोगों ने पढ़ा क्या अब तक आप लोगों ने पढ़ा है युद्ध वो यूरोपिय कंपनियों को आगमन ठीक है आप लोगों का पहला चैप्टर फिनिस हो गया यूरोपिय कंपनियों को आगमन फिर यूरोपिय कंपनियों के आगमन से पहले मैंने आप लोगों से कहा था कि उत्तर मुगल काल के ह कुछ दल बताए थे जिनका यहां पर जो है बड़ा महत्पून रोल है उन्हें आप लोगों को मैंने आप लोगों को बताया था तुरानी दल के बारे में जो मद्धे एशिया से आये थे मैंने आप लोगों को बताया था इरानी दल के बारे में जो इरान से आये थे मैंने पर जो आये थे तो सेनिक इनके साथ जो आये थे तो जो सेयनिक ज़हा से आया था उनके जो जो मत 왜 ने, sonints नोगों के के न Zentने लोग हैं तुरानिदर के जो रोगए मध्य एप लोगए नीında से लोगए इन मैं और एक था आप लोगों का अमीन खाँ और एक था आप लोगों का जकरिया खाँ ये तीन लोग थे तुरानी दल के और निजामल मुलकों और अमीन खाँ इन दोनों ने ही सयद बंदूओं का पत्न किया था इन्हें ही मरवाया था दूसरा है इरानी दल इरानी दल में एक तो था जुल्फिकार खाँ, इनकी हम भी हम बात करने वाले हैं सब की, जुल्फिकार खाँ, जुल्फिकार खाँ के बाद आप लोगों का कौन था, जुल्फिकार खाँ, और इसके बाद आप लोगों का एक था, सादत खाँ, सादत खाँ, चीक है, सादत ख खां के बाद एक था आप लोगों का अमीर खां और अमीर खां के बाद एक था आप लोगों का इस्तियाक खां क्या नाम था इस्तियाक खां चीक है उसके बाद मैंने आप लोगों को बताया था अफगानी दल चीक है तो अफगानी दल में एक तो था गुलाम मोहमद गुलाम म दो थे, सैयद बंदु में आप लोगों का एक तो था कौन, अब्दुल्ला खां, दो भाई थे ये, अब्दुल्ला खां, और दूसरे थे हुसेन अली, ठीक है, तो ये आप लोगों को मैंने बताया था कि आप लोगों ने याद भी कर लिये होंगे, मुझे पता है, ठीक है, और ये आप लोगों को मैंने बता दिया, ठीक है, अब हम चलिए, इनका जिकर बीच-बीच में होता रहेगा, तो उसे हम समझते रहेंगे, देखिए, तीन मार्च 1707 में होगी ओरंग जेव की मिरत्यू, जब ओरंग जेव की मिरत्यू होई, तो इसके जो है, तीन पुत्र थे, एक तो था मुद्जम, एक था आजम, ठीक है, मुद्जम जो था, बताते हैं अभी, एक था आजम और एक था कामबकस, कामबकस, मुद्जम जो था, ये आप लोगों का काबूल, काबूल का सूबेदार था ये, क्या था ये, ये काबूल का सूबेदार था, चीक है आजम जो था आजम यह गुजरात का सूविदार था औरंगजेव के सामने की बात है यह गुजरात का सूविदार था और कामबकस जो था यह बीजापुर का सूविदार था ठीक है और पूरे भारत का जो बाश्चा था वो था औरंगजेव उसी के यह तीन पुत्र थ ऐसे एक तो काबूल सूभा क्योंकि काबिल पाकिस्तान में न तो यह जो है उसी के कबजे में मतलब हमारा वहीं तक राज था सारा टोटल उसी में से तो 2547 में लगवा चिक है तो मुझम जो है काबूल का सूबधार था आजम गुजरात का सुवेदार था और कामबकस बीजापुर का सुवेदार था अब ये क्या हुआ ये तीनों जो हैं आपस में लड़ने लगे जब वो तीन मार्च 1707 को ओरंग जेव की हो गई मिरत्यू तो इसकी मिरत्यू के बाद ये तीनों आपस के लिए उत्तरादिकार के यु दोते आ रहे थे आपस में जो तुरादिकार को लेकर तो ये नहीं चाहता था कि इनमें युद्धो तो वो जो है एक वस्यत लिग गया था और इस वस्यत में बटवारा कर गया था औरंग जेव लेकिन ये लोग नहीं माने उसके बाद भी ये लोग जो है अब उधर से चल दिये और दिल्ली की तरफ को चलते चलते रास्टे में ही रास्टे में ही जो है सत्रेसो साथ में ही रास्टे में ही इसने मुध्जम ने मुध्जम 1707 में ही June 1707 आप कह सकते हैं इसे June 1707 में मुज्जम वर्सिज आजम जो गुजरात का सुविदार था आजम और मुज्जम जो काबूल का सुविदार था ये रास्ते में ही दोनों भिड़ गए इन दोनों की लड़ाई होई और उसे कहा जाता है जजाओ का युद्ध क्या कहा जाता है उसे उसे जजाओ का युद्ध कहा जाता है जजाओ के युद्ध में दोनों लड़े दोनों लड़ने के बाद इन में मुज्जम जीत गया कौन जीत गया मुज्जम जीत गया ठीक है और इसने अपने आपको रास्ते में ही बहादुर शाह की उपादी गिरहन की खुद को अपने आपको अपने आपको इसने बहादुर शाह गोसित किया कि मैं हूँ बहादुर शाह इस मुध्जम ने तो मुध्जम का ही नाम दूसरा है बहादुर शाह पर्थम तो इसने अपने आपको बहादुर्शा गोसित करा इसने अपने आपको बहादुर्शा की उपादी गिरहन करी और ये आकर दिल्ली की गद्धी पर बैठ गया कहां पर आयकर बैठ गया ये दिल्ली की गद्धी पर आकर बैठ गया तो इसने आजमतो रास्ते में हरा दिया जजाओ के युद में हरा दिया 1707 इसवी में फिर इसने 1709 इसवी में हाला कि ये गद्धी पर बैठ गया लेकिन गद्धी पर बैठने के बाद इसे कामबकस से भी युद करना पड़ा और इसने कामबकस को भी पराजित कर दिया, 1709 में, 1709 में इसने कामबकस को पराजित कर दिया, मामला इसका साफ हो गया, तो कहने का मतलब है कि मुअज़्यम जो था ये 1707 में, 1707 में दिल्ली की गद्दी पर बैठा, दिल्ली का बास्सा बना, जजाओ के युद्ध में 1707 में, जून 1707 में जजाओ के युद्ध में मुअज़्यम ने आजम को हरा दिया, और ये बाहधूर्चा की उपादी ग्रहन क करके यह जो है दिल्ली का बास्षा बन गया दिल्ली की गद्धी पर बैठ गया और 1709 इस्वी में इसने काम बकस को भी पराजित कर दिया तो चलिए यह चीजें आप लोगों के समझ में आ गई होंगी बड़े अच्छे तरीके से तो अब देखिए अब जो है 1707 इस्वी में म सासन करा सत्रे सो बारह तक बाहदूर साह प्रथम ने कव से कव तक शासन करा सत्रे सो साथ से लेकर सत्रे सो बारह तक सासन करा ठीक है अपने दोनों भाईयों को इसने हरा दिया और यह सत्रे सो साथ से लेकर सत्रे सो बारह तक जो है सत्रे सो साथ से लेकर सत्रे सो बारह तक जो है इसने शासन करा चुझे है चलिए अब भाईया क्या हुआ इसका सबसे पहली वात तो देखेए अब तक जितने भी टोटल यह सबसे अंतीम विद्ध्वान बात्य तो देखेने हो तो सारे अच्छा खासा कार्याकाल किया और और अच्छा खासा उन्होंने भारत में जो है सासन किया है लेकिन यह बाहदुर साफ फिर्थम योग्य तो था विद्वान था लेकिन किस्मत वाला नहीं था आप यह कह सकते हैं क्योंकि यह पांच साल ही सासन कर चुका और यह ज्यादर सासन नहीं कर सका तो इसलिए किस्मत जैंको नहीं था यह पांच सल यह सासन कर सका लेकिन विद्वान भी था योग्य था चीखरिये यह विद्वान था और योग्य था लेकिन यह विद्वान किर्ट उसके बाद क्या था उसके बाद गुरु गोविन सिंग जो सिखों के दस्वे गुरु कौन थे गुरु गोविन सिंग और गुरु गोविन सिंग ने खालसा पंत की इस्थापना की थी और गुरु गोविन सिंग के बाद जो है गुरु की जो प्रथा थी वो समाप्त हो गई सबसे दस्वें और सबसे अन्तिमं गुरु गोविन सिंग उसी और गोवन सिंगे साथ होने अच्छे असन्मदिale रखे थे और उच्च मंसव प्रदान किया था उच्च मंसवा मैं अप लोगों को सायद बता भी चुका हूँ कि मनसवकारत होता है कि कुछ व्याधिकार दे देना अपने राज्ये छेतर में कुछ अधिकार देना उसी को मनसव कहा जाता है तो इसलिए इसे उच्छ मनसव मतफ प्रधान किया गुरु-गौविंधि न कब उत्ची प्रधान किया और इनोहोंने इनके क्या होगी गुरू गोविन सिंग की होगी मिरत्यू तो गुरू गोविन सिंग के बाद जो है गुरू गोविन सिंग के बाद जो सिखों का नेत्रत्व किया उसका नाम था बंदा बहादूर क्या नाम था उसका नाम था बंदा बहादूर गुरू गोविन सिंग की मिरत्यू क के बाद कर दिया आंदोलन चीक है इन्होंने आंदोलन कर दिया मुगलों के खिलाफ ठीक है इन्होंने जमका आंदोलन किया तो बाहदुर साथ पर्थम जो था ये बाहदुर साथ पर्थम ने जो है क्या किया बाहदुर साथ पर्थम ने इनके आंदोलन मतलब इनके आंदोलन का सम्मान करते हैं आप मानिए लेकिन ये नहीं माने बंदा बाहदूर तो इस वजे से इसको जो है इस अभीयान ये चलाया और उस अभीयान में ही जो है बाहदूर बहदूर शाप Kritham की होगी मिरत्यु क्या होगई वाहदूर ले अधियान चाणाया बाहदुर होकर इनकी अक्नीत प्रतली और बेंस ऐसी अभियान में मार दिया तक चीक है और इसे जो है क्या कहा जाता है इसे साहे बेखबर कहा जाता है क्या कहा जाता है अपनी प्रसासनी छमता का पता ना होने के कारण इसे साहे बेखबर कहा जाता है क्या कहा जाता है इसे कहा जाता है शाहे बेखबर चीक है तो पूछा जाता है कि कौन से मुगल दूसरा है आप लोगों का जाहनदार सहा ठीक है अब क्या हुआ इसके बाद जो है बादूर सा परतम की हो गई मिरत्यों बादूर सहा के भी चार बेटे थे एक था जहनदार सहा एक था जहान सहा एक था अजीमुष्शान और एक था रफी मुस्सान ठीक है अब इन चारों के बीच युद्ध चड़ गया जब इसकी मिरत्यों हो गई बादर साथ फिर थमकी तो इन चारों के बीच युद्ध चड़ गया और इन चारों के बीच युद्ध में एक मैंने अभी आप लोगों को बताया था जुल्फी कारखा नाम का एक व्यक्ति था जो इरानी दलका था जो इरान से आया था उसके जो पूरवच थे वो इरान के रहने वाले सैनिक थे जो सैनिक जो वहाँ से आये थे अकरांताओं के साथ तो वो सैनिक जो थे उनके वनसज थे ये कौन जुल्फी कारखा उनके वनसज वही ऐसा होता है ना जैसे सैनिक मलब छोटे वोटे सिपाई और वो यहाँ पर आके भारत में बस गए और उसमें से कुछ जो टैलेंटीड बच्चे थे उनके वो निकले और उन्होंने जो भी टैलेंटीड होगा वो अपना वर्चस फैलाएगा दुनिया में सिदी सी बात है वो किसी भी घर में जनम ले तो इसी तरीके से हुआ यह राजा महराउजाओं के घरों में इन्होंने जनम तो नहीं लिया छोटे-छोटे सिपाईयों के घर में इन्होंने जनम लिया जो यह मैंने अभी इरानी दल, तुरानी दल, अफगानी दल बताए इन्होंने छोटे-छोटे सिपाईयों के घर में जनम लिया लेकिन इन्होंने जो है इन्होंने क्या किया इन्डारेक्टूप से भी चलाया हो, इन्डारेक्टूप से या मुघ्लों के सायोग पर ranayas साहा का सहयोग करा और जहांदार साहा ने इन तीनों को हरा दिया और इन तीनों को हरा कर जहांदार साहा बन गया बाश्चा क्या बन गया जहांदार साहा बन गया बाश्चा कौन बन गया जहांदार साहा बन गया किस वज़े से बन गया जुल्फीकार खा की वज़े से बन गय क्योंकि जहदार साह की जो है जुलफिकार खाने साहिता करें दिल्ली का बज़ाह करें और जुर्फिकार की साहता से बन बैठा ठीक है अब इसे जो है कहा क्या जाता है सबसे पहले तो यह देख लेते हैं इसे कहा जाता है लंपट मूर्ख ठीक है जैसे बादूर साह पर्थम को जो है क्या का जाता है शाहे बेखवर का जाता है जाहदार साह को लंपट मूर्ख का कहा जाता है पहली बात तो इसे क्या कहा जाता है इसे लंपट मूर्ख कहा जाता है और यह जो है लाल कुमारी नाम की वैश्चा लाल कुमारी वैश्चा पर आसकत था जिकने लाल कुमारी वैश्चा रखता था यह चिक है इसी पर आसकत था तो इसी वजह से जो है यह कफी ब जहदार सा के समय में जजिया पर रोक लग गई थी जजिया पर रोक ठीक है नहीं क्या हो गया था जजिया कर आप लोग जानते हैं ठीक है जो धार्मिक जो यात्रा पर लगने वाला कर है वो क्या कहलाता है वो कहला था जजिया कर तो जजिया कर पर रोक लगा दी गई और इसने क्या किया इसने जो है आमेर के राजा आमेर के राजा सवाई जैसिंग को मालवा का सूवेदार बनाया क्या बनाया इन्होंने मालवा का सूवेदार बना दिया मालवा का सूवेदार बनाया और मिर्जा राजा की उपादी दी कहा की उपादी दी मिर्जा राजा की इनों ने उपादी दी और इन्हें मालवा का सूवेदार बनाया और मिर्जा राजा की उपादी दे दी पहली बात तो ये दूसरी बात एक और थे एक थे मारवाड के राजा, मारवाड के अजीस सिंग को माहराजा की उपाधी दी मारवाड के अजीज सिंग को महराज़ की उपाधि दी और गुजरात का सूवेदार बना दिया गुजरात का सूवेदार बनाया चीक है नहीं? क्या बनाया? गुजरात का सूवेदार बनाया चीक है? इसने जो है मराठों को दक्कन की दक्कन से करवसूलने के अधिकार दिये यह मतलब दक्षन भारस से जो है मराठों को क्या दिये करवसूलने के चोथ तथा सरदेश मुखी वसूलने के क्या दिये अधिकार दिये जहांदार साने तो यह सारी चीजे थी जो जहांदार साने करा और जहांदार साने यह काम कितने समय में करा कुल 1712-13 तक एक साल के कार्यकाल में इसने यह काम करा जजिया पर रोग लग गई लाल कुमारी नामक वैस्या पर आ सकत था HIV का रोग हो गया क्या हो गया HIV यानि के AIDS का रोग हो गया और AIDS के रोग से यह मर गया ठीक है उसके लंपट मूर्खी से का जाता था जजिया पर रोग लगा दी गई मारवाड के अजीज सिंग को महराजी की उपादी दी गई और गुजरात का सूबेदार बना दिया गया और सवाई जैसिंग को मिर्जा राजा की उपादी थी जो आमेर के राजा थे और उन्हें मालवा का क्या बना दिया गया मालवा का उन्हें सूबेदार बना दिया तो यह सीन था किसका जहनार सा का सीन था और जहादार सहा के सीन के बारे में आप लोगों क्यों आ गई समझ में मुझे आप लोगों पर पुरा विश्वास है तो यह आप लोगों का कब से कब तक बना मैं यहाँ पर लिख देता हूँ कब से कब तक बना तो यह आप लोगों का 1712 से लेकर 1713 तक और इसे आप लोगों कहा जाता है लंपट मूर्ख क्या कहा जाता है लंपट मूर्ख कहा जाता है अब जहदार साहा के बाद आप लोगों का आया कौन फर्रुक्सियर आया फर्रुक्सियर कौन आया फर्रुक्सियर आया जो जाहादार साहा का बतीजा था. फरुकसियर और यह फरुकसियर, 1713 से लेकर 1719 तक रहा, गरी. काया अब देखिये यह बहतीजा फरुक सीयर था इसने क्या किया इसका साथ दिया दो सैयद बंदू थे चीक है और मैंने बाताया यह जो सैद बन्दू थे और इसमें एक का था अब्दुल्ला खाँ एक का नाम क्या था एक का नाम था अब्दुल्ला खाँ और दूसरे का नाम था हुसैन अली दूसरे का नाम क्या था हुसैन अली तो अब्दुल्ला खाँ और हुसैन अली ने इन दोनों ने इन दोनों ने साथ दिया दोनों भाईयों ने और फर्रुक सियर को जो है शासन पर बिठा दिया 1713 इसवी में फर्रुक सियर शासन पर बैठ गया इन दोनों भाईयों ने साथ दिया अब उसमें क्या हुआ उसमें अब्दुल्ला खा तो बना वजीर, वजीर मंत्री होता था, बहुत महतपूर्ण मंत्री होता था, और भाईया ये बना मीरवक्सी, ये क्या बना, ये बन गया भाई जी मीरवक्सी, चीक है ने, अब ये मीरवक्सी बना, अब्दुल्ला खा क्य टायर कहा जाता है और जब यह क्या किया इसने जब यह लोग अपना सारी चीजें की चलने लगी सासन में तो миसे घृण़ गेंगा हो गई और उन्हें टो जो है उसे लगने लगा कि नोगों ने तो जो है मेरे शासन पर प्रुजा कर लिया पूरे तरीके के से और इनहों पारना चाहिए भी राज शाषन मिल गया गदी मिल गई अब गदी मिलने के बाद जब लगा कि यह लोग ज्यादा हस्तक शेप कर रहे हैं तो इसने क्या किया इसने सड्यंत रचना शुरू कर दिया इन लोगों को मारो अब क्या हुआ समय से पहले ही इन्हें जो है दोनों भा फर्रुक्सियर को मरवा दिया क्या करा इन्हों ने ही फर्रुक्सियर को मरवा दिया और फर्रुक्सियर मारा गया जिक है अब फर्रुक्सियर ने क्या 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 था यह सुनिए सबसे पहले सबसे पहली बात तो सत्रे सो सत्रे इसवी में जिकने सत्रे सो सत्रे इसवी में फ हादार सां के समय में जजिया पर रोक लगी थी लेकिन इसके समय में जजिया समाप्त हो गया था क्या हो गया था जजिया जजिया को समाप्त कर दिया गया था पूरे तरीके से क्या कर दिया गया जजिया को पूरे तरीके से समाप्त कर दिया गया था और 1717 इसवार इसने मैंना कार्टार प्रतान किया अंग्रेजों को था उनुक्त कर दिया अब छली सुनते हैं इसकी बात मैंना कार्टा वैसे मैं आप लोगों को बता पर दी देखेए मैंगना-कार्टा होता क्या है पहले स्षून लौ आप एक बार बहता देता हूँ इसकी प्रश्च भोह इंग सी BOB सी बारही सो 155 किम आगा हुआ क्this पहली जो है मूल अधिकार लिखवाए थे पबलिक के लिए मूल अधिकार लिखवाए थे पबलिक के लिए तो इन मूल अधिकारों को जो लिखवायागा उसको मैगना कार्टा कहा जाता था जिसे वो जो किताब लिखी गई ना उस किताब का नाम था मैगना कार्टा तो तब ही से जहां पर भी अधिकारों की बात आती है उसे मेंगना कार्टा बका जाता है अब क्या हुआ 1770 में अंग्रेजों के जो दल आता था भारत में तो अंग्रेजों के दल के साथ जो है एक डॉक्टर भी आते थे उनके तो उनकी सप्रणाली ठीक ठाक थी तो उनके किसी डॉक्टर ने जो है फरुक्सियर हो गया था बीमार फरुक्सियर की बीमारी ठीक कर दी डॉक्टर को ठीक कर दिया तो डॉक्टर को ठीक करने की वज़े से फरुक्सियर उनसे खुस हुआ और फर्रूक सियर ने क्या किया फर्रूक सियर ने जो है उन्हें जो है मैगना कार्टा प्रदान करने का मतलब है कि उन्हें तीन हजार रुपे के बदले केवल तुम तीन हजार रुपे और उनसे कहा कि तुम केवल जो भारतिय जितना कर चुकाते हैं इतना टेक्स चुका कर क रूपे देकर आपको बिना कर दिये पूरे तरीके से पूरी चूट है टेक्स वो देने की व्यापार करने की ठीक है तो इस यहां से जो है उनके वो जो है पूरे तरीके से और यह जो मैगना कार्टा था यही मैगना कार्टा फिर बंगाल पर कभजा करने का एक मजबूत रास्ता बना किसका अंग्रेजों का अंग्रेजों ने आने वाले समय में ब मुर्शीत कुली खाव गयना ने वहाँ पर सासन किया स्वतंत्र रूप से लेकिन उसके बाद फिर वहाँ पर जो है यह आगे कौन आगे अंग्रेज आगे चेकर ने क्योंकि पहले तो जब यह सासन यहां से कम जो रोगया तो यहां से कम जो होने के बाद जो अभी ना शुरू कर दिया तो इस वज़े से फिर उसके बाद अंग्रेज नहीं उसे भी कवजे में कर लिया तो इसी तरीके से सत्रेसो स्ट्रे में मैगना काटर जजिया को पूरे तरीके से समाप्त कर दिया चलिए अब अगला सासक हम पढ़ते हैं अगले सासक का नाम है रफी उदरजात यह सत्रेसो उन्नीस मेही तीन चार महीने रहा भस ये ठीके नहीं यह सत्रेसो 19 महीं रहा और यह 3-4 महीं रहा और यह जो है च्छै तपैदिक या टीवी कुछ भी बोल देते हैं तपैदिक छै टीवी ठीक है इससे मर गया ठीक है सभी बाश्चाहों में जितने भी बाश्चाह हुए किसके मुगलों के मुगलों के सभी बाश्चाहों में सबसे कम समय तक सासन करने वाला बाश्चाह का नाम था रफी उधर्जात ची इक है 17-19 में बना उसे motyw और टीवी मतलब तीनों इकी नाम है ठीक है यह जहे रोग से यह मर गया दो उसके बाद इसके बाद भना रफी ओद्दोला रफी उद्दोला अब देखिए एक चीज आप सुनिए सेयद बंदूओं ने ही बनाया फरुख सियर को सब्रुख सियर ने इनके खिलाब सड़ेंतर रचना शुरू कर दिया तो इसे ही मार दिया फरुख सियर को उसके बाद सवियत बंदूओं ने ही बनाया रफिय उद्दौला को उसके बाद सफी उद्दौला ने ही बनाया रफिय उद्दौला को जब इन्होंने रफिय उद्दौला को बनाया तो 1719 में ही बनाया ये इस से 24-25 दिन फालतू समय तक रहा तो ये दूसरे नंबर का ऐसा स सकता जो जो है सबसे कम समय तक रास सबसे कम समय तक रफियुद दर्जात और फिर रफियुद दोला चीक है 1719 में दोनों निवट गए और यह मर गया पेचिस से यह बड़े वाला अफीमची था क्या था बड़े वाला अफीमची चीक है नहीं मतलब बहुत जादा अफीम मर गया है ठीक है को रफियु दोला फिर उसके बाद में में सहा बनाया है किसने बनाया संदीं ही बनाया मोमशा को और मॉमशा को भी सत्रह सो उननीस विव णौनाया और मॉमशा ने काफी लंबे समय तक सासन किया 1719 से लेकर सथरह सो अर्तालिस तक को किया 1719 से लेकर सÅ 348 काफी लंबे समय तक जो है सासन किया मुहमुष्णा ने ठीक है तो सयद बंधूओं के द्वारा बनाए गए चार सयद बंधूओं ने चार मुगलबासा बनाए है ये ध्यान रखना है सयद बंधूओं नो इसलिए सयद बंधूओं को किंग मेकर कहा जाता है क्या कहा जाता है सयद बंधूओं को सयद बंधूओं को किंग मेकर यानि के राजा बनाने वाले ठीक है ये राजा बनाते थे तो इनोंने जो है चार राजा बनाए मुगलों के चार राजा इनोंने बनाए ये 4 बाश्चाहो के कार्यकाल तक रहे हैं, ये सवाल पूछा जाता है, कोन-कोन से सा बाश्चा, भरोक्सियर, रफियुत दर्जात, रफियुत दौल और मुहमत शा, ऐब हम मुहमत शाह के बारे में पढ़ने चल रहे हैं, तो देख़ें, सबसे पहली बात, यह देखिए सबसे पहली बात तो है मुहमस्षा के बारे में पढ़ेंगे सबसे पहली बात तो मुहमस्षा को मैं लिख देता हूँ यहाँ पर सबसे पहली बात तो मुहमस्षा को रंगीला कहा जाता है क्या कहा जाता है मुहमस्षा को मुहमत शाह को का जाता है रंगिला क्या का जाता है मुहमत शाह को रंगिला का जाता है और मुहमत शाह के समय में ही चो का जाता है रंगिला क्योंकि मुहमत शाह अधिकतर समय हरम में विताता था जहां पर इंकी राम महारा रानिया या रखेल होती थी तो वहां पर ये जो है म रणिला में आप लोग इसे संथा स्वतंत्र छागे ज्याद स्वतंत्र राज्य होगतनें राज्युष जो सुभे थे उन्हों ने स्वतंत्र रूप से सासन करना इस्टार्ट कर दिया क्यों कि नमारे बहरत के अंदर केंद्र में एक सरकार है चाहां प्रीधतान slate तो उन राज्यों की अपनी अपनी सरकार है अब माल लीजिए हमारा समीधान मजबूत ना हो जैसे कि आप हमारा तो अब समीधान से चलती है सरकार समीधान से और समीधान में अखंडता सब्द जुड़ा हुआ है चीज सरकार के हमारा जो भारत है वो अखंड है उसको खंडत नहीं किया जा सकता तो समीधान में बने हुए हैं सब अगर माल लीजिए अब है क्या यदि हमारा जो है यह भारत है एक तो केंद्रिया सरकार होती है केंद्रिया सत्ता तो ऐसे ही उस समय केंद्रिया सत्ता पर बै सरकार को भीज़ती है तो वह सरकार लेकां माल लिजी अगर कोई सरकार अजब ऊतर जाये कोई मुख्यमंतृ स्वतंत गोसीत कर दे अपने स्वतंतों कोई भी टेक्स में में मैं केंद्र सरकार को क्यें भी तैक्स में सब्सक्राली सब्सक्राइब। तो जादतर जो राज्या थे वह मोहमज सा के सासनकाल में हो गए स्वतंत्र क्योंकि बोमज साइब रहता थे हरम में उसके पास इतरा समय नहीं था इसका मतलब है कि वह केंद्रिय स्था को कमज़ोर देखते हैं उन्होंने मोके का फाइदा उठाया और मोके का फाइदा उठाते हुए उन्हों लोगों ने क्या किया उन्हों लोगों रजह स्वतन्द रूप से काम करना शुरू कर दिया ठीक है तो उस समय कोई समीधान वगेरा तो होता नहीं था वो तो बस यह देखते थे कि कि अधी बहुत है क्योंकि केंडर्य सक्तeः मजबूत वश्राइब ओ जैसे अवद मबचा साथख्या साधतखlarını कि बनगाल का संस्थाफक है आप लोगों का मुर्शीद कुली मुर्शीद कुलिखा है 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 रवाद का संस्थापक है निजाम उल मुल्क निजाम उल मुल्क जिक है और आपका भरतपूर भरतपूर के संस्थापक था लोगों का कौन तो बनंसिंग और चूडामन चूडामन बदन सिंग ठीक है तो इस तरीके से इन राज्यों ने मुहमद्शा के सासनकाल में स्वतंत रूप से सासन करना शुरू कर दिया ठीक है अभी पढ़ाओंगा इसे भी अगली वीडियो में आप लोग इनी को पढ़ेंगे अगली वीडियो में आप लोग इनी को पढ़ने वाले हैं कि अबदक सासन स्वतंत रूप से करा तो कैसे कैसे करा चिक है बंगाल के बारे में हैदरावाद के बारे में इनी के बारे में आप पढ़ेंगे पंजाब के बारे में भी पढ़ेंगे मैसूर के वारे में पढ़ेंगे और आप लोग जो है रुहिल खंड के बारे में पढ़ेंगे इन सबी स्वतंतर राज्यों में मराठों का जो राज्या था वह सबसे समय में ही आया था नादिर सहा मोहम्मद सहा के समय में ही नादिर सहा भारत आया था नादिर सहा ने भारत आकर्मन किया था क्या करा था आकर्मन चीक है ने ठीक है नादिर साह को इरानी नैपोलियन कहा जाता है और नादिर साह को इरानी नैपोलियन कहा जाता है और नादिर साह ने मुहम्मस साह के समय में ही क्या किया था आक्तरमन किया था भारत में और इसी के समय में फिर नादर साह का लड़का था एहमस साह अबदाली एहमज साह अब्दाली तो एहमज साह अब्दाली ने भी भारत पर आत्रमन किया था इसी के समय मुहमज साह के समय में जब नादिर साह यहां आया तो नादिर साह ने यहां से आकर क्या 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 किया नादिर साह यहां से आकर एक तो ले गया कोहिनूर हिरा क्या ले गया एक तो ले गया कोहिनूर हीरा चीक है और एक इनका जो वो होती थी गद्धी तो उसे का जा था तक्ते ताउस तक्ते ताउस को ले गया और कोही नूर हीरा ले गया इन्हें अपने साथ ले गया कौन इरानी नैपोलियन नादिर सहा अपने साथ ले गया अब क्या हुआ 1749 में नादिर सहा के लड़ने के लिए इसने जो संस्थापक था अवद का साधत खां और इरानी दल का था तो साधत खां को बुलाया साधत खां को इससा लड़ने के लिए बुलाया और ये नादिर सहा से लड़ते लड़ते 1749 में मारा गया कौन साधत खां साधत खां जो है 1749 में ही मुहमत सहा से लड़ते लड़ते मारा गया तो ये थे मुहमत सहा के समय के काम और मुहमत सहा को रंगी लगा जाता था चीजे हैं चो कि लिए इसे चीजे आप लोगों ने पड़ों है तो आगे बढ़ते हैं लोग का बढ़ते हैं अगे बढ़ते मिन पूह ok बत्तिंस साक्व फुए अब मैं से मिटा देता हूँ inhibjego T ें करने के जगाने मुझा अगले बातका लिखने हैं कि कि की लिखने के लिए जगे नहीं है मुझे अगले बास्ता लिखने है चलिए अब देखिए मुहमस साह से जो है अगला सासक था एहमद शाह बहदूर एहमद शाह बहदूर एहमद शाह बहदूर 1748 से 1754 तक रहा कब तक रहा 1748 से 1754 तक रहा एहमद शाह बहदूर अब यहां से एक जी आप ध्यान रखेंगे यह है एहमद शाह बहदूर और एक था एहमद शाह बहदूर अब इससे कोश्चन क्या आता है यह ध्यान रखेंगे दोनों के नाम एहमद शाह ही है यह ध्यान रखना है दोनों अलग लग वि एहमस्षा अब्दाली ने पहला आकर्मन मुहमस्षा के सासनकाल में किया लेकिन एहमस्षा अब्दाली ने सरवाधिक आकर्मन जो किये वो किसके सासनकाल में किये वो एहमस्षा बहदुर के सासनकाल में किये एहमसा अब्दाली ने सरवाधिक आकर्मन एहमसा बहदुर के सासनकाल में किये पहली बात तो आप लोग याद रखेंगे ये क्या याद रखेंगे एहमसा अब्दाली ने सरवाधिक आकर्मन एहमसा बहदुर के सासनकाल में किये पहली बात तो ये है दूसरी बात ये है कि इसने जो है जावेद खान नाम का एक हीजडा था हीजडो का राजा हीजडो का राजा हीजडो का राजा था जावेद खान जावेद खान को नवाब बहदूर की उपादी दी क्या दी जावेद खा को इसने नवाब बाहदुर की उपादी थी एमज शाह बाहदुर ने जावेद खा को नवाद बाहदुर की उपादी दी तो इसके बारे में बस यही जानना है बाकिस के बारे में कुछ नहीं जानना है इसके बाद जो है यह मर गया और 1754 में अगला सास उसका नाम था आलमगीर दुट्य क्या नाम था आलमगीर दुट्य कैसे कैसे आया इसको आप लोग समझेंगे देखिए आलमगीर दुट्य जो था इसे बनाया था इमाद मुल्क ने किसने बनाया था इमाद 누irmु कहों के सहयोगOP को उतरवा दिया और इसने आलमगीर दुट्य शक्या अठम होत बनादिया और यह सत्रे सो चववन से सत्रे सो अठावन तक शासक रहा इमाद उल्मुल्क पहले तो खुद वजीर बना ठीक है और फिर इसे सासक बना दिया क्योंकि खुद सासक नहीं बन सकती थी पबलीग विरोध करती थी तो आलमगीर दुट्य को इमाद उल्मुल्क ने जो है क्या करा इमाद उल्मुल्क पहले मराठो की साहता से बना वजीर और फिर आलमगीर दुट्य को वहां का सासक बना दिया और वजीर बहुत पावरफुल मंत्री होता था ठीक है और यह जो है इसी आलमगीर दुट्य इसी की कट पुतली बना रहा ठीक है नहीं इसी की कट पुतली बन उसके बाद अगला सासक जो बना वो बना साहजहां तिरत्या, कौन बना साहजहां तिरत्या, यह साहजहां तिरत्या कौन था, यह साहजहां तिरत्या था फर्रुग सियर का पोता, जो आप लोगों ने पीछे पढ़ा फर्रुग सियर, उस फर्रुग सियर का पोता था साहजहा तो साहजा तिर्थया ने जो है साहजा तिर्थया सासक बना और साहजा तिर्थया सत्रे सो अठावन से लेकर सत्रे सो उनसर तक रहा इसका कोई ऐसा काम नहीं जो आप लोगों को पढ़ना है साहजा तिर्थया के बाद फिर आया आप लोगों का सहा आलम दित्या कोन आया सहा आलम दित्या आया और ये जो सहा आलम दित्या था ये सत्रे सो उनसर से लेकर कव तक रहा अठारे सो छे तक रहा आप सहाहाम जित्ये । चहालं जित्ये के बारे में आप लोगों को पढ़ना है कि इसने क्या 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 काम करें तो देखिए समझे पहले साहालम दित्य के बारे में सबसे पहले बात तो यह है कि साहालम दित्य जो था बकसर के युद्ध में जो था इन्वोल्व था और यह जब वहां से भागा तो इसे जो है सरण दी थी किसने इसे सरण दी थी सुजा उद्दोलाने किसने सरण दी थी इसे सरण दी थी सुजा उद्धोला ने किसने सरण दी थी इसको सुजा उद्धोला ने सरण दी थी अपने यहाँ पर चलिए एक तो बात हुई ये दूसरी बात दूसरी बात इसने जो है देखे 1757 में इससे पहले ही एक बात ध्यान रखेंगे आलमगीर दित्या के समय में हुआ था प्लासी का युद्ध किसका युद्ध हुआ था प्लासी का युद्ध हीसी के समय में हुआ था आलमगीर दित्या के समय में और सहालम दित्या के समय में एक तो हुआ था बकसर का युद्ध कौन सा युद हुआ था बकसर का युद हुआ था 1764 इसवी में हुआ था बकसर का युद बकसर के युद में सहा अलम दुत्या ने मीर कासिम का साथ दिया था ठीक है निक क्योंकि मीर कासिम 1763 इसवी में आगे पढ़ेंगे आप इसे मीर कासिम को 1763 UCB में गद्धी पे सो तार दिया था मीर कासिम को और 1764 में मीर कासिम का बकसर का युद्ध हुआ किसके साथ हैक्टर मुन्रो के साथ हैक्टर मुन्रो अंग्रेजों की तरफ से था और हैक्टर मुन्रो के साथ मीर कासिम का युद्ध हुआ लेकिन मीर कासिम के साथ युद्ध में एक तो सुजा उद्धोला ने साथ दिया अबत का नवाब सुजा उद्धोला ने साथ दिया और दूसरा सहा आलम दित्या ने साथ दिया किस ने साथ दिया सहा आलम अब इसमें यह हार गए पूरे तरीके से और आपको पता भी होना चाहिए कि बकसर का युद्ध एक नड़ना यक्दुद था इस युद्ध से भारत के अंदर अंग्रेजों की सत्ता पूरे तरीके से कायम हो गई तो इसलिए बकसर का युद्ध नड़ना इसमें यह बुरी तरह से हारे और जो यह सहालम दित्त्य था इसे क्या कर लिया गया इसे बंदी बना लिया गया और यह अंग्रेजों के संक्रक्षन में रहा और इसे जो है पैंसन भोगी बना दिया गया और इसे जो है पैंसन देकर केवल अंग्रेजों ने अपने संग्रेशन में रखा लेकिन क्या हुआ बाद में मराठो ने इसे जो है मराठो गी साहता लेकर ये दिल्ली पर फिर बैठिया चैके ने, मराठों ने इसे दिल्ली का सासक बना दिया, लेकिन फिर अंग्रेजों ने दिल्ली को जीत लिया, जब अंग्रेजों ने दिल्ली को जीत लिया तो फिर ये क्या हुआ, ये जो है फिर वही बन गया, चैके ने, और इसी के समय में पानीपत की तीसरी लडाई हुई क्या हुई पानिपत की तीसरी लड़ाई हुई इसी के समय में 1761 में इसी के समय में पानिपत की तीसरी लड़ाई हुई इसी के समय में 1761 में तो कहने का मतलब यह कि सजाउद्धूला बक्षर के युद्ध में हार गया था और यह हारनेके बाद इसे पयंसन भोगी बना दिया गया और पयंसन भोगी बनाने के बाद यह क्या हो गया फिर ये दिल्ली के अप मराठो ने दिल्ली पे बैठा दिया दिल्ली में मराठो ने बैठाने के बाद फिर इस जो है दिल्ली को जीत लिया बैठा दिया उसके बाद अंग्रेजों ने फिर दिल्ली को जीत लिया फिर इसे पैंसन भोगी बना दिया तो यह क्या हो गया यह सास सिमत कर रह वोगों तो यह था आप लोगों थुट्याバ और अंधा बना दिया गया था junior सहा आलम दित्य के बाद कोन आया इसके बाद आया अकबर दित्य रहा 1806 से लेकर 1807 तक और अकबर दित्य ने जो है क्या करा अकबर दित्य ने राम मोहन राय को राजा की उपादी दी उसके बाद आप लोगों को न आया उपर का मिटा देता हूं मैं आप लोगों का चीके उकपर अकबर दृत्य के बाद आया बहदूर सहा दृत्य को न आया बहदूर सहा दृत्य को न आया बहदूर सहा दृत्य और यह 1837 से 1857 तक कव सब 1837 से 1857 तक और इसे जो है जफर के उपनाम से भी जाना जाता है इसे बहादूर सहा जफर भी कह जाता है, अब क्यों कह जाता है, क्योंकि ये जफर के उपनाम से सायरी लिखता था, क्या करता था, ये जफर के उपनाम से सायरी लिखता था, ठीक है, और पहले इसके बारे में सुन लिजी ये, ये क्या था, ये जो है बुड़ा बाश्या था चीक है और इसने जो है 884-00-00-1957 में क्या हुआ जब 884-00-67 की किरांती हो गई थी आगए आप 884-00-atri की के पढ़ेंगे जो आजादी की पहली किरांती थी उस किरांती में इसे अगवा बना दिय गया था ये मना कर रहे थे लेकिन ये बना दिया गया था Τैंक पबलिक क्योंकि आसा कोई नेत्रतव करना नहीं थैंhte इन से का कि आप हमारा नेत्रत करूं लिए इन्हीं में छो Nicki बेज दिया और रंगून जाकर इनकी 1862 में होगी मृत्यू ठीक है अब एक चीज एक आप याद रखेंगे एक यह जो अकबर दित्या था यह पहला सासक था जो केवल लाल किले तक सिमट गया था यह केवल लाल किले तक था प्ला किले तक सिमटा हुआ यानि के नामात्र के सा साथ रहे थे अकवर्धित्य और बाहदूर्सा जफर ये दोनों नामातर के सासक्ते दिल्ली पर पूरी तरीके से मुख्तार कर लिए गया इसnya रंगून भेज दिया गया रंगून भेजने यह वो लिखता था हूं निखता था चुलिए इसके एक नजम की हम बात करेंगे जो 597 के क्राम्ती में इस नजमगा थी अपनी इस नजम के बारे में हम बात कका आप लोगों के सामने करने जा रहे है तो एक नजम थी इसकी सुनिए सुनिए इसकी नजम बताता हूं अठारसो सत्तामन की किरांती में बादोर साह जफर नहीं जो है एक नजम है उस नजम देखे ना मैं किसी की आखों का नूर हूँ ना मैं किसी की आखों का नूर हूँ ना मैं किसी के दिल का करार हूँ जो किसी के काम ना आ सका मैं तो वो बुचता हुआ चिराग हूँ जो किसी के काम ना आ सका मैं तो वो बुचता हुआ चिराग हूँ तो ये नजम जो है इसी की नजम है बहादुर साह जफर की ठीक है बहादुर साह जफर ने जो है दुखी होकर ये 1857 की किरांती में जब 1857 की क्रांती क्योंकि ये काम्याब नहीं हो पाई थी ठीक है इसके बहुत सारे कारण थे वो हम 1857 की क्रांती में आप लोगों को पढ़ा क्या जो आप लोगों के मुगल काल के जो बाधसा थे वह आप लोगों के समाब तो बारे बाधसा मुगल काल के यह च्छा बाधसा पहले बारे च्छा टोटल अठारे बाधसा मुगल काल के जो है बैठे जो मुगल काल के बाधसा जित थे 1526 से लेकर 1857 तक चीक है टोटल 18 बा 6 बादसा जो थे उनका जो है इतिहास में बहुत अच्छा नाम है चीक है और जो ये 12 बादसाओं थे इनका जो है कोई खास का नाम इतिहास में नहीं है लेकिन modern streaming से question बनते हैं तो वो question आप लोगों को ध्यान रखने है चीक है वो सारी चीजिए हैं मैंने एक लिए question पर आप लोगों से जो है बात की है आप उसे जो है बड़ अच्छे तरीके से समझे होंगे चीक है तो इसी को जो है आप लोगों के ये topic खतम हो गया अगली वीडियो जो है आप लोगों की बनेगी 18 सधी के अंदर जो इसारी सोतनत रौई है उनी के बारे में आप लोग पड़े गेंगे जो राज्य अठारवी सधी के अंदर स्वतनत रौँ है अब उनके बारे में मैं अगली वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा चलिए किसी के साथम говорит इस वीडियो को जो है यहां ही पर समाप्त करते हैं ओके थैंक्यू जैहिन जैभारा धन्यवाद